नमस्कार दोस्तों, पात्फाइंडर में आप सभी का स्वागत है, मेरा नाम है डॉक्टर महीपाल सिंग्राथोट और आज इस लेक्चर में मैं आपके साथ डिसकस करूँगा साथी अरेबिया के द्वारा डेवलप करी जा रही अपनी बलिस्टिक मिसाइल्स के बारे में रिसेंट्ली ऐसी रिपोर्ट्स आई हैं कि चाइना की मदद से साथी अरेबिया खुद बलिस्टिक मिसाइल्स को बना रहा है ये बहुत ही चौका देने वाली न्यूस है क्यूंकि अभी तक साओधी अरेबिया दूसरों से मिसाइल खरीद तो रहा था लेकिन अपने खुद की बैलिस्टिक मिसाइल बनाने की केपेबिलिटी साओधी अरेबिया के पास पहली बार पाई गई है साथी अरेबिया का अपना मिसाइल प्रोग्राम यूएस के इंटरनाशनल रिलेशन्स को डिप्लोमाटिक एफर्ट को चोट पहुंचा सकता है पश्चिमी एशिया में क्यूंकि एक तरफ तो इरान के साथ वारता चल रही है और दूसरी और अपने दोस्त साथी अरेबिया को कंट्रोल करना यूएस के लिए काफी मुश्किल होगा इस पूरे मामले को डीटेल में हम डिसकस करेंगे आगे बढ़ने से पहले इतना बताना चाहता हूँ कि आप टेलिग्राम चैनल पर यहाँ पर मुझे फॉलो ज़रूर करें ताकि आपको मेरे लेक्चर्स की अपडेट्स प्राप्त हो जाएं और पीडेफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं पाथफाइंडर के सभी लेक्चर्स हमारे टेलिग्राम चैनल पर आपको मिल जाएंगे लिंक सुनके एंड पीडेफ एजवल फॉलो मी ओन अनकाडमी आप उससे आप मेरी स्पेशल क्लासिस को नोटिफाई होकर टाइम पर देख सकते हैं और रविवार को कॉमबैट आ रहा है इसका लिंक नीचे पहले कमेंट में दिया गया है कॉमबैट एक लाइफ टेस्ट है जिसमें हिस्सा लेकर अच्छे मार्क्स लेकर आप सब्सक्रिप्शन जीच सकते हैं अनकाडमी की तरफ से अगर आप अच्छी रहें कहां पर लेकर आते हैं आईए अब बात करते हैं साओधी अरेबिया की जो नाक्यवल अमेरिका का सबसे बड़ा हतियार खरीदने वाला देश है बलकि दुनिया का सबसे बड़ा आम्स इंपोर्टर है तो अगर आप मेजर वेपन्स की बात करें उसमें दुनिया में सबसे ज़ादा हतियारों की खरीद साओधी अरेबिया के द्वारा की जाती है 2016 से 2020 के बीच में दुनिया में जितने भी हतियार बेचे गए उनमें से 11 प्रतिशत एक्सपोर्ट जो हुए थे उनमें से 11 प्रतिशत साओधी अरेबिया ने इंपोर्ट किये हैं अपने देश में खरीदे हैं सेकेंड पर इंडिया आता है तो साओधी अरेबिया भारत से भी जादा हतियारों पर पैसा खर्च करता है जादा हत्यार खरीदता है और US के लिए तो यह उसका सबसे बड़ा customer है दोस्त भी है customer भी है दूसरे नंबर पर आप देख सकते हैं एराक, उस्ट्रेलिया, UAE, कतार जैसे देश हैं अब साओधी अरेबिया के सामने समस्या यह है कि वो कई बड़े हत्यार तो खरीद लेता है लेकिन ballistic missile खरीदने से उसे US ने मना कर रखा है because of the 1987 missile technology control regime MTCR नाम का एक agreement है दुनिया के कई देशों के बीच में जिनोंने यह तै किया कि हम missile technology हर किसी देश को नहीं बेचेंगे ध्यान में रखना कि China और Israel MTCR के सदस्य नहीं है लेकिन फिर भी वो कहते हैं कि हम MTCR के protocols को follow करेंगे अब MTCR जो कि एक legally binding treaty नहीं है फिर भी वो यह कहती है कि rockets और ballistic missile जो कि बड़े स्तर पर destruction कर सकते हैं weapons of mass destruction, nuclear warheads को carry कर सकते हैं ऐसी missiles दूसरे देशों को नहीं बेची जाएगी जो MTCR के protocols का पालन नहीं करते हैं MTCR के नियमों का पालन नहीं करते हैं तो Saudi Arabia उन देशों की list में नहीं आता है तो Saudi Arabia हमेशा से कहता है कि देखो Iran अपनी missile खुद बना रहा है और हमें भी missiles की आवशकता है तो Saudi Arab को जब उसके पुराने और भरोसे मंद साथी America ने missiles बेचने से मना कर दिया तो Saudi Arabia ने दूसरे देशों का रुख किया और उनमें सबसे major prominent country था China जैसा कि आपको पहले ही बता चुका हूँ चाइना ओफिशली MTCR का पार्ट नहीं है तो चाइना ने Saudi Arabia को कई दशकों पहले 80s और 90s में भी missiles बेची थी वो missile purchases public हैं वो missile बनी बनाई missile थी जो चाइना ने Saudi Arabia को बेच दी थी in fact last purchase 2007 में हुई थी लेकिन अब Saudi Arabia अपनी खुद की missile बनाने की capacity को develop कर रहा है उसने manufacturing site चालू कर दी है जिसमें अब ballistic missiles का production किया जा सकेगा उनका उत्पादन Saudi Arabia में किया जा सकेगा इस बारे में सबसे पहली intelligence report और news आई थी 2018 में जब इस प्रकार से कुछ sites satellites से discover करी गई थी जिन में probably missiles को बनाया जा रहा था या रखा जा सकता है इस तरह की ये sites थी उसके बाद 2019 में भी ये news आई थी जिसमें intelligence reports साफ तोर पर बता रही थी US की कि Saudi Arabia ने अपना missile program चालू कर दिया है लेकिन आपने शायद इसके बारे में कभी सुना भी नहीं होगा क्योंके US ने खुद ने उस समय इन reports को जादा तवज्जो नहीं दी दबा दिया कारण क्या है कि Donald Trump जो उस समय अमेरिका के राष्टरपती थे वो Saudi Arabia को pressurize नहीं करना चाते थे वो Iran को pressurize करना चाते थे So they wanted the support of Saudi Arabia against Iran So Donald Trump की policy ये दी कि Saudi Arabia को pressurize बिलकुल भी ना करो और इसी लिए उन्होंने ballistic missile program को overlook कर दिया तो ये news 2018-19 से ही आ रही है तो जब अमेरिका ने इनके ballistic missile program पर कोई action नहीं लिया तो Saudi Arabia ने अपना program और तेजी से आगे बढ़ाया और इस program को काफी अच्छे से expand करना start कर दिया फर्वरी 2021 में जब Donald Trump के बाद में जो Biden राष्टरपती बनते हैं तो इन्होंने सबसे पहले तो Saudi Arabia का support खत्म किया offensive operations के लिए तो Yemen में जो युद्ध चल रहा है पिछले 6-7 सालों से उसमें Saudi Arabia के offensive operations का पूरा support यानि कि attack करने में जितनी भी सायता US से भेजी जा रही थी वो पूरी तरह से बंद कर दी लेकिन अभी भी defensive operations के लिए हत्यार बेचे जा रहे हैं तो इसलिए ये policy थोड़ी सी flawed है क्योंकि अब क्या offense में use होगा क्या defense में use होगा ये तै करना काफी subjective है इसके कुछ महीने बाद जून में अमेरिका ने third missiles का जो protection साओधियरेविया को दे रखा था वो भी पीछे खीच लिया और अब इन्हें तैनात किया जा रहा है युक्रेइन में जहां पर रश्या का एक बहुत बड़ा challenge उभर कर आ रहा है by the way अगर आप चाते हैं कि मैं रश्या युक्रेइन के पूरे tension पर एक वीडियो बनाओ जो पिछले कुछ अफतों से चल रहा है तो comment में जरूर बताईएगा तो अब latest evidence हमें missile बनाने के बारे में क्या मिला है देखे एक company है planet नाम की जो commercial imaging करती है satellite images वो release करती है तो उन satellite images के माध्यम से defense experts ने ये देखा है कि 2021 में recent बिल्कुल दो महीने पहले Saudi Arabia की कुछ sites पर ऐसे evidence मिले हैं जो साफ तोर पर बताते हैं कि ballistic missiles का यहाँ पर production हो रहा है actually ये site आपको देखने पर लगेगा कि यहाँ तो किवल ये क्या दो buildings हैं कुछ सडके बनी वही है लेकिन defense experts को जादा हमसे knowledge होती है of course तो उन्होंने बताया कि ये जो structure है this is a burned pit burned pit क्या होता है कि जब missiles को बनाया जाता है ballistic missiles को तो उसमें solid propellant left over होता है extra होता है उसे dispose करने के लिए एक तरह का घड़क होदा जाता है और उसमें ये fuel जलाया जाता है तो ये burned pit साफ तोर पर नजर आ रहा है आप इस photo में देखेंगे तो ये काला हो रखा है है यहाँ पर तो ये साफ evidence है कि इस burned pit को recently इस्तमाल किया गया है यहाँ पर इस image के अंदर आप देखेंगे तो इसमें ये use नहीं किया हुआ है but in the next image it is clearly seen as being used तो ये propellant rocket motors को बनाने के दौरान काम में आता है और उसका एक waste product है तो अगर ये जलाया जा रहा है इसका मतलब definitely rocket motors बन रही है और ballistic missile program पूरे जोर शोर से चालू है उसके अलावा intelligence reports भी US की ये बता चुकी है कई बार कि साथे एरेबिया अपना खुद का ballistic missile program चला रहा है लेकिन उसके खिलाव US ने अभी तक कोई action नहीं लिया है हाला कि ये सब news public नहीं है लेकिन कई media reports है आप खुद देखेंगे तो American media ने इस पर बहुत बार report किया है पर अभी जो ये recent news आई है इसमें तो evidence के साथ पहली बार ये प्रस्तुत किया गया है publicly कि किस तरह से यहाँ पर ballistic missile program चालू है अब इस missile की range क्या होगी क्या payload ये carry करने में सक्षम है इसके बारे में हमें कोई जानकारी नहीं है in fact आज से 20-30 साल पहले जो चाइना से इन्होंने missiles खरीदी थी उनकी भी range के बारे में surety नहीं है तो Saudi Arabia का missile program उसके बारे में बहुत details publicly available नहीं है जैसे भारत है, चाइना, पाकिस्तान इनके programs के बारे में आपको काफी details पता होंगी बट यहाँ पर exactly क्या range है Saudi Arabia की missiles की ये बताते नहीं है लेकिन ये माना जा रहा है कि दीरे दीरे अगर ये develop होता गया program तो इनकी missile इतनी capable हो जाएगी कि ये nuclear warhead को carry कर सकती है और अगर nuclear warhead को लेकर जाती है तो इरान पर attack की संभावना होगी जब भी अगर युद्ध होता है तो वो संभावना बनी रहेगी और इरान अपना nuclear program बंद नहीं करेगा अभी US के सामने समस्या ये है कि वो JCPOA को फिर से लागू करवाना चाता है by the way JCPOA नहीं पता तो please मेरा ये lecture देख लेना लास्ट वीक का उसमें मैंने पूरा समझाया था JCPOA तो अब ये JCPOA फिर से चालू करने के लिए इरान पर दबाव बनाया जा रहा है लेकिन इरान ये कहेगा कि साओधी अरेबिया के पास बैलिस्टिक मिसाइल है तो हम भी अभारी बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को न्यूकलियर प्रोग्राम को जारी रखेंगे मलब साफ तोर पर ऐसा कोई नहीं कहेगा बट अल्टिमेटली दे वूर्ट ताट तो इरान और साओधी अरेबिया के बीच में जो ये एक शीत युद्ध चला आ रहा है ये कहीं होट वार में तब्दील ना हो जाए ये यूएस का सबसे बड़ा हेडेक रहेगा दोनों ही देशों के साथ उसके अलग प्रकार के में मदद क्या करी यूएस आगे चलकर और साओधी अरेबिया को मिसाइल बेचने को तयार हो गया इन्होंने का आप और हतियार हमसे ले लीजे आप हमसे हतियार लो चाइना से मतलो तो साओधी अरेबिया और जादा अभी रिसेंटली मिसाइल्स परचेस कर रहा है वर्थ 650 मिलियन दॉलर्स तो इसे के साथ यह लेक्चर हम स्वाप करते हैं टेलिग्राम चैनल से PDF डाउनलोड कर लेना पाथफ़ांडर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लस या इकॉनिक में से कोई एक सब्सक्रिप्शन अवेल कर सकते हैं ध्यान रखिए कि इन सभी सब्सक्रिप्शन पर आपको 10% डिस्काउंट मिल जाता है अगर आप महिपाल कोड का इस्तेमाल करते हैं तो ऑप्शनल का कोर्स भी यहाँ पर अविलेबल है कि आपको लाइव मेंटरिंग मिलेगी हमारी तीन फ्री टेस सिरीज दो फ्री टेस सिरीज है तीसरी पाथफाइंडर टेस सिरीज नेक्स मन स्टार्ट हो रही है उसको ज़रूर जॉइन कीजिए इससे आपकी प्रिलिम्स की तियारी बहतर होगी और हर बुदवार को नए बैचेस बनते हैं तो 29 डिसेंबर से ये वाले बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं तो इन बैचेस को आप जॉइन कर सकते हैं थैंक्यू वेरी मच पूर वाचिंग दिस हाव ग्रेट डे